हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। स्टार्ट करते हैं आज का यह सेशन। इस सेशन में हम बात करेंगे यहाँ पे, आज का टॉपिक है जो हमारा वह है सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स और कुछ अदर इंस्टीट्यूशंस जो Railway से रिलेटेड हैं उनके बारे में भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक हमारे साथ बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो इसी उम्मीदों के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स Railway में कितने हैं और कहाँ कहाँ पे हैं, उनके हेडक्वार्टर्स कहाँ कहाँ पे हैं, तो आज हम इनके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहला है यहाँ पे NIRE, that is National Academy of Indian Railway, उसका हेडक्वार्टर है बड़ोदरा। नेक्स्ट है IRISEN, that is Indian Railways Institute of Civil Engineering, और उसका हेडक्वार्टर है पुणे। ठीक है। Next is Indian Railways Institute of Signal and Telecommunication Engineering और इसका हेडक्वार्टर है सिकंदराबाद। ठीक है। इसके अलावा Indian Railway Institute of Mechanical and Electrical Engineering, इसका हेडक्वार्टर है जमालपुर। ठीक है, ये जमालपुर हो गया। इसके बाद है Indian Railways Institute of Electrical Engineering IRIN, इसका हेडक्वार्टर है नासिक। ठीक है। नेक्स्ट है Indian Railway Institute of Transport Management, ये आपसे कई बार पूछा गया है। ठीक है, इरीटिम, इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ। ठीक है। नेक्स्ट है Jagjivan Ram Railway Protection Force Academy, Jagjivan Ram Railway Protection Force Academy, इसका हेडक्वार्टर भी लखनऊ में है। तो इसका ट्रैफिक मैनेजमेंट, ट्रांसपोर्ट मैनेजमेंट का हेडक्वार्टर हो गया और साथ में आरपीएफ का जो एकेडमी हो गया वह भी लखनऊ के अंदर है। ठीक है। फिर एट्थ नंबर का है Indian Railway Institute of Finance Management या फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसका हेडक्वार्टर भी सिकंदराबाद में है। ठीक है। तो Indian Railway Institute of S N T Signal and Telecommunication और साथ में Indian Railway Institute of Finance Management, इन दोनों का हेडक्वार्टर जो है वह सिकंदराबाद के अंदर है। ठीक है। ठीक है भाई, तो इस तरह से total eight centralised training institutes को हमने देखा। अब हम बात कर लेते हैं Production units की। तो कुछ Production units हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स, जो इसका हेडक्वार्टर है चितरंजन वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा बनारस लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी के अंदर है। पटियाला लोकोमोटिव वर्क्स वह पटियाला में है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई के अंदर है। ठीक है। इसके अलावा रेल कोच फैक्ट्री आरसीएफ वह कपूरथला में है। ठीक है। Modern coach factory that is MCF, यह रायबरेली के अंदर है। ठीक है। रेल व्हील फैक्ट्री यह येलाहंका बेंगलोर में है। इसके अलावा रेल व्हील प्लांट बेला में है। और इसके अलावा कुछ और नई फैक्ट्रीज़ का अनाउंसमेंट जैसे इस बार रेल बजट में किया गया था, जैसे रेल कोच नवीनीकरण कारखाना सोनीपत, जहां पे अभी वंदे भारत का प्रोडक्शन होना है, ठीक है। तो रेल कोच फैक्ट्री सोनीपत हो गया, जिसको हम रेल कोच नवीनीकरण कारखाना भी बोल रहे हैं। इसके अलावा Marathwada rail coach factory that is MRCF Latur, ठीक है। तो इसके यहाँ यहाँ पर भी जो है तो ट्रेन एटीन का प्रोडक्शन होना है, ठीक है। इसके अलावा एक और रेल कोच नवीनीकरण कारखाना झांसी में स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, उसमें प्रोडक्शन स्टार्ट होना स्टार्ट स्टार्ट हो रहा है वो। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ अदर यूनिट्स की बात कर लेते हैं, तो जिसके अंदर north east frontier railway construction, ठीक है, north east frontier railway construction जिसका हेडक्वार्टर गुवाहाटी के अंदर है, ठीक है, एन एफ आर कंस्ट्रक्शंस लिखा हुआ है। और इसके अलावा आर डी एस ओ जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है, ठीक है। और CORE that is a central organisation for railway electrification, और इसका हेडक्वार्टर जो है वह प्रयागराज में है, ठीक है। तो north east frontier railway construction that is N F R construction basically responsible है जितनी भी नॉर्थ ईस्ट में जैसे कंस्ट्रक्शन यूनिट्स जो भी बनाई जा रही हैं for execution, management, control and monitoring of projects, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वह है north east frontier railway construction पे है। इसके अंदर जैसे प्रोजेक्ट्स की बात कर लें तो न्यू लाइन जैसे हो गया, डबलिंग हो गया, गेज कन्वर्जन हो गया, ठीक है। तो इसके लिए न्यू लाइन के लिए प्लान हेड है दैट इज़ इलेवन, गेज कन्वर्जन के लिए प्लान हेड की बात करें तो फोर्टीन है, डबलिंग के लिए प्लान हेड की बात करें तो फिफ्टीन है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। And other major work for setting up railway infrastructure, तो एन एफ आर जोन में जितना भी रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका सेटिंग सेटिंग सेटअप होने का जिम्मा जो है इस पर है। इसके अलावा आर डी एस ओ के बारे में तो आप सभी को पता होगा, this is a research wing, research design standards organisation है, ठीक है। Basically technical adviser and consulting engineers to ministry of railways, zonal railways and production units का है, ठीक है। इसके अलावा कोर की बात करें तो CORE is nothing but a basically इसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है to carry out railway electrification over the entire network of Indian railways. अभी हमने देखा था इस कोर ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वह प्रयागराज के अंदर है, जिसे जिसे फाउंड किया गया था इन द ईयर 1979, ठीक है। और क्योंकि रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन का जिम्मा इसके पास है तो अप टू फर्स्ट अप्रैल 2023 तक अगर हम बात करें तो लगभग अट्ठावन हज़ार आठ सौ बारह रूट किलोमीटर्स जो है वह इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। That means what 90% of total broad gauge network of Indian Railways, ठीक है, इंक्लूडिंग कोंकण रेलवेज, वह इलेक्ट्रीफाइड हो गया है, जो कि कोर के द्वारा किया गया है, ठीक है। और Indian Railways ने एम किया है कि यह थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक इंटायर ब्रॉड गेज नेटवर्क को इलेक्ट्रीफाइड कर देगा, ठीक है। So the entire electrified main line rail network in India uses 25 kV AC, that is alternative current, will be used by 31st March 2024। तो काफ़ी अच्छा संकेत है यह, ठीक है। इसके अलावा तो हमने यहाँ से कुछ बेसिक ऑर्गेनाइजेशंस को कवर किया है। तो नेक्स्ट अब बात करेंगे Railway Recruitment Board की भी बात कर लेते हैं चलते चलते। अभी हमने बात करी Centralised training institutes की, और अभी बात करी हमने कुछ Production units की, और अब बात कर रहे हैं Railway Recruitment Board की। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है Railway Recruitment Board, ठीक है, एग्जाम में आ सकता है आपके। Railway Recruitment Board जो है basically it functions under the direct control of Railway Recruitment Control Board, ठीक है। तो Railway Recruitment Control Board जो कि रेल भवन न्यू दिल्ली में है, ठीक है, इसके अंडर में यह आरआरबी फंक्शन करता है। Railway Recruitment Control Board इसकी जो इसको जो इस्टेब्लिश किया गया था वह अप्रैल 1998 में किया गया था, ठीक है। और बेसिकली यह group C technical and non technical post के लिए जो level two to level seven of seventh central pay commission है, तो उसके अंडर में जितने भी रिक्रूटमेंट्स होते हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट्स, तो उनको डिपार्टमेंट ऑफ Indian Railways के लिए रिक्रूट करता है, ठीक है। और एट प्रेजेंट 21 RRBs are functioning, ठीक है। तो इनके नाम भी एक नज़र में हम देख लेते हैं यहाँ पे, आरआरबी अजमेर, अहमदाबाद, प्रयागराज, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, कोलकाता, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, रांची, सिकंदराबाद, तिरुवनंतपुरम और सिलीगुड़ी। तो इस तरह से टोटल 21 RRBs जो हैं इस समय फंक्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो एक और ऑफिस की बात कर लेते हैं जो कि आउटसाइड इंडिया है, that is office of railway adviser at Dhaka, ठीक है। So the railway adviser in Dhaka keeps liaison with the Bangladesh Railway and looks after matters relating to Indian Railways in Bangladesh. तो इस तरह से जो है हमने कुछ पॉइंट्स को कवर अप किया। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने फ्रेंड्स और कोलीग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video, have a nice day.